Hello class tenth students, arithmetic progression के सेकेंड एक्सरसाइज के सेवेंथ क्वेश्चन को हम लोग आज की वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है find the thirty first term of A P whose eleventh term is thirty eight, sixteenth term is seventy three. Question में कह रहा है आपको थर्टी फर्स्ट टर्म निकालना है, यानी आपको फाइंड करना है ए थर्टी वन। अगर आपसे कह रहा है कि थर्टी फर्स्ट टर्म निकालना है मतलब आपको ए थ्री वन निकालना है। साथ में ये भी कहा है कि ग्यारहवां टर्म जो है ना वो थर्टी एट है। इसका मतलब क्या हुआ कि ए इलेवन की वैल्यू थर्टी वन है, सॉरी थर्टी एट है। क्वेश्चन में बोला है ना इलेवेंथ टर्म थर्टी एट है, इसका मतलब ए इलेवन थर्टी एट है। और आगे क्वेश्चन में एक और हिंट दिया है कि सिक्सटीन्थ टर्म जो है वो सेवेंटी थ्री है। ठीक है, सिक्सटीन टर्म मतलब ए सिक्सटीन जो है ये क्या दिया हमें सेवेंटी थ्री दिया है। तो मैंने आपको ए एन का वैल्यू बताया है ना, ए एन का वैल्यू होता है A plus N minus one D. तो बताइए ए इलेवन का वैल्यू क्या होगा फिर, A plus eleven minus one D. Eleven में से वन घटाएंगे तो क्या आएगा, टेन आएगा, तो A minus A plus ten D हो जाएगा। ए इलेवन का वैल्यू क्या होगा, ए प्लस टेन डी। ना तो हमें ए पता है ना ही डी पता है, तो ऐसा ही लिख के छोड़ सकते हैं क्या, नहीं। ए इलेवन की वैल्यू तो पता है ना थर्टी एट, इसकी जगह थर्टी एट लिख देंगे और क्या, यहाँ थर्टी एट हो जाएगा equals to A plus ten D. चाहें तो इस टेन डी को इस साइड लेके आ सकते हैं, है ना, तो क्या हो जाएगा thirty eight minus ten D equals to A. A की वैल्यू मालूम चल गई है, वो इक्वल है thirty eight minus ten D के। ठीक है, साथ में हमें ए सिक्सटीन भी तो गिवन था। अगर ए इलेवन की value A plus ten D है तो ए सिक्सटीन की वैल्यू क्या होगी, ए सिक्सटीन की वैल्यू होगी ए प्लस फिफ्टीन डी। अरे भाई एन माइनस वन करते हैं ना, तो अगर सिक्सटीन है तो एन माइनस वन करने पे फिफ्टीन आ जाएगा। ए सिक्सटीन की वैल्यू सेवेंटी थ्री दी वन है, तो इसके नीचे seventy three A plus fifteen D. और हम लोगों ने अभी अभी ए का वैल्यू निकाला है, ये आया है का वैल्यू, तो मैं लिखूंगा seventy three equals to thirty eight minus ten D plus fifteen D. ठीक है, तो ये जाएगा seventy three equals to thirty eight minus ten D plus fifteen D क्या हो जाएगा, फाइव डी हो जाएगा। थर्टी एट को इस साइड भेजेंगे तो ये माइनस में चला जाएगा, किनारे में कर दे रहा हूँ, तो जाएगा seventy three minus thirty eight बराबर इक्वल टू फाइव डी। घटाएंगे तो कितना आएगा, थर्टी फाइव आएगा equals to five D. Five से ये सेवन बार में कट जाएगा तो डी की वैल्यू आ जाएगी सेवन। अगर डी की वैल्यू सेवन आई है तो हम लोग चाहें तो ए की वैल्यू भी निकाल सकते हैं इसमें डी की जगह रख के। ठीक है, तो ये हो जाएगा thirty eight minus ten multiply by D की जगह सेवन रख देंगे तो ten multiply by seven equals to A. Thirty eight में से सेवेंटी घटाना है तो ए की वैल्यू मिल जाएगी, तो ये आ जाएगा माइनस थर्टी टू।
तो ए का वैल्यू माइनस थर्टी टू है, लेकिन हमें ना तो ए निकालना था ना तो डी निकालना था, हमें निकालना था A thirty one. A thirty one की वैल्यू क्या होगी? ए थर्टी वन का फॉर्मूला हो जाएगा ए प्लस थर्टी डी, ठीक है। इस थर्टी वन में एक माइनस करते हैं ना, एन माइनस वन फॉर्मूला होता है, याद करिए, यहीं तो लिखा है मैंने फॉर्मूला। तो अब तो मुझे ए की भी वैल्यू पता है, डी की भी वैल्यू पता है, तो ए थर्टी वन निकल जाएगा, है ना। तो ए की वैल्यू है minus thirty two plus thirty multiply by D की वैल्यू क्या थी, सेवन, तो जाएगा minus thirty two plus two hundred ten. अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना आएगा, वन सेवेंटी एट आएगा। यही आपका आंसर भी होगा, ठीक है। ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया है ना तो वीडियो लाइक ज़रूर करिएगा, और मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। आप लोग ए फिफ्टी की वैल्यू कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ए फिफ्टी की वैल्यू कमेंट बॉक्स में, ठीक है। आज के इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम लोग एट्थ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।